नमस्कार, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार क्वेश्चन नंबर पाँच का ई भाग हम कर रहे हैं। हमारे पास दो संख्याएँ हैं 216 और 215। हमें देखना है कि ये सहभाज्य हैं या नहीं है। तो आइए देखते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले 216 के गुणनखंड दिखाएंगे। 216 होगा एक गुना दो सौ सोलह, दो गुना दो सौ सोलह, इसका आधा होगा एक सौ आठ। इसी तरीके से तीन गुना बहत्तर, इसी प्रकार से चार गुना चौवन, बहुत सारे पहाड़ों में आएगा ये, पाँच तो नहीं, छः के पहाड़े में भी आ जाएगा, छः तीन अठारह और छः छः के छत्तीस, सात के पहाड़े में नहीं आएगा, आठ के पहाड़े में भी आ जाएगा, आठ गुना सत्ताईस, ठीक है। इसके अलावा ये नौ के पहाड़े में भी आ जाएगा, नौ गुना नौ दूनी अठारह, तीन छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, नौ गुना चौबीस। दस के पहाड़े में नहीं आएगा, ग्यारह के भी नहीं, बारह के पहाड़े में ये आ जाएगा, बारह के पहाड़े में ये आ जाएगा, बारह गुना अठारह, दो सौ सोलह। इसी प्रकार से तेरह, चौदह, पंद्रह के पहाड़े में ये नहीं आएगा, सोलह के पहाड़े में भी नहीं आएगा, सतारह, अठारह, अठारह के पहाड़े में लिख लिया। इसका मतलब ये सारी संख्याएं हैं जिनके पहाड़े में दो सौ सोलह आता है। और इसी प्रकार से यदि हम दो सौ पंद्रह के गुणनखंड देखें तो वो होगा एक गुना दो सौ पंद्रह, दो के पहाड़े में यह नहीं आएगा, तीन के पहाड़े में आ जाएगा, तीन गुना सॉरी तीन के पहाड़े में भी यह नहीं आएगा, चार के पहाड़े में भी नहीं आएगा, पाँच के पहाड़े में यह आ जाएगा, पाँच गुना तरतालीस, तरतालीस अभाज्य संख्या है, इसका मतलब दो सौ पंद्रह के यही गुणनखंड हैं। तो आइए हम देखते हैं दो सौ सोलह के गुणनखंड जो कि हैं, सारे लिखने पड़ेंगे हमें, एक, दो, तीन, चार, छः, आठ, सत्ताईस, छत्तीस, चौवन, बहत्तर, एक सौ आठ, दो सौ सोलह, ये दो भी रह गए हमारे, इनको भी हम लिख लेते हैं, नौ, बारह, अठारह और चौबीस। इसी प्रकार से दो सौ पंद्रह के गुणनखंड ये हैं एक, पाँच, तरतालीस और दो सौ पंद्रह। अब हमें लिखने हैं सार्व गुणनखंड।
ये बहुत आसान है, आपने पहले इसके काफ़ी भाग कर लिए हैं। देखिए सार्वगुणनखंड जो दोनों में कॉमन हो, एक यहाँ भी है यहाँ भी है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर है दो तीन चार छः आठ, यहाँ नहीं है। सताईस छत्तीस चौवन यहाँ नहीं है। बहत्तर एक सौ आठ दो सौ सोलह नौ बारह अठारह चौबीस, इनमें से कोई भी संख्या नीचे नहीं है। और इसी प्रकार से नीचे है पाँच तरतालीस दो सौ पंद्रह, तो ना तो यहाँ पाँच है, ना तरतालीस है, ना दो सौ पंद्रह है। इसका मतलब सार्वगुणनखंड कितना आ गया? एक। और हमें पता है दो संख्याएं यदि उनका सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड एक हो तो वह संख्या कैसी संख्याएं होती हैं? सह अभाज्य। तो इसका मतलब 216 और 215 सह अभाज्य संख्याएं हैं। यही हमें निकालना था कि ये सहभाज्य हैं या नहीं है। तो हमने देखा कि सहभाज्य। और बच्चों वैसे भी जब हमने सहभाज्य का वीडियो किया था तब हमने पढ़ा था जो दो साथ साथ वाली संख्याएं हो, आठ और नौ, दो और तीन, चार और पाँच, दो सौ सोलह और दो सौ पंद्रह, ऐसी संख्याएं तो सहभाज्य होती ही है, परंतु हमें इसको हल करके दिखाना ही था। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।